तो ये लेनन पिक पास्ट हो मैंने इंडियन तो इन्हों ने समय किये हुए आज चुप जित दूद दही का खाना देश सामें देश हर्याणा मारे हर्याणा का जब जब नाम आता है तब तब हम देश के उन जाबाज खिलाडियों का सेना में तनात छोरो छोरियों का जिकर करते हैं जो हमारा सीना गर्व से उचा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ते ऐसा ही प्राउड मुमेंट हिसार की बेटी ने भी दिया है दरसल हर्याणा की परवता रोही रीना भट्टी ने किर्गिजस्तान की बरफीली चोटी लेनिन पर भारत देश का तिरंगा लहराया है 7134 मीटर उचाई पर देश का तिरंगा फेराने वाली वो पहली भारतिय महिला बन गई है हर्याना ही नहीं पूरे देश के लिए ये गर्व की बात है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार परवतारोही भट्टी किर्गिजस्तान में लेनिन चोटी पर चड़ाई के लिए 14 जुलाई को भारत से किर्गिजस्तान पहुची थी 17 जुलाई को बेस कैम्प में उनके टीम रुक गई रिणा के साथ टीम में आठ और सदस्य भी थे 19 जुलाई को किर्गिजस्तान की चोटी पर उन्होंने चड़ना शुरू किया आठ सदस्यों में दो परवतारोही को अनुभव था टेंट वखाने को लेकर उन्हें साथ साथ चलना था टीम के अन्य सदस्यों को भी साथ लेकर चलना था दस से बारा किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से हवाय चल रही थी 26 जुलाई को रिना ने अपनी मंजिल पते कर ली और वहां तिरंगा फेराया दिखिए ये वीडियो चोटी फते करने के बाद रिना घर लोट आई है परीजनों में खुशी का माहूल है आपको बता दे रिना भट्टी से पहले कई चोटियों को फते कर चुकी है हिसार से विनूत सैनी पंजाब केस्रे टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद